राहुल गांधी जी के बारे में तमामों झूठ परोसे गए भारतीय जनता पार्टी की ओर से इस यात्रा को लेकर। आज नौ सिलसिलेवार तरीके से झूठ का पर्दाफाश करने का वक्त है। पहला झूठ था, बहुत बढ़िया पांच सितारा होटल जैसे कंटेनर है, बुनियादी सुविधा के कंटेनर है जहां पे आठ से बारह लोग रहते हैं, वीडियो पर वो कैद हो चुका है। दूसरा झूठ स्मृति ईरानी ने बोला, विवेकानंद जी की प्रतिमा का नमन नहीं किया था। विवेकानंद जी की प्रतिमा का नमन भी हुआ था और उनकी परिक्रमा भी हुई थी, वीडियो और तस्वीर दोनों सामने आई। तीसरा झूठ, राहुल गांधी जी भाषण नहीं देते और प्रेस वार्ता नहीं करते। आठ प्रेस वार्ता अभी तक कर चुके हैं और भी करेंगे, तमामों भाषण देते हैं जिससे मोदी जी की नींद उड़ जाती है। यह अलग बात है कि मोदी जी ने साढ़े आठ साल में एक भी प्रेस वार्ता नहीं करी। राहुल जी दक्षिण के मंदिर में नहीं गए, ये चौथा झूठ बोला गया। आंध्र प्रदेश में, कर्नाटक में, केरल में, तेलंगाना में, महाराष्ट्र में, हर उस मंदिर, हर उस जगह राहुल गांधी जी गए जहां पर मनुष्य आस्था के रूप में जाते हैं। यह अलग बात है कि भारतीय जनता पार्टी ना इस देश की संस्कृति समझती है, ना तमाम मठों और मंदिरों के बारे में जानती है। दूसरा झूठ बोला गया, राहुल गांधी जी की सभा में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे। IT cell नहीं, Congress जिंदाबाद को पाकिस्तान जिंदाबाद तोड़ मरोड़ के प्रस्तुत किया था, हमने इसके खिलाफ एफआईआर भी करी। छठा दूध झूठ बोला गया, राहुल गांधी जी ने नर्मदा की आरती उल्टी करी थी। आरती बिल्कुल ठीक करी थी, ऐसे करी जाती है आरती, क्योंकि कैमरे पर वो उल्टी नजर आती है। तो ट्रोल तब चुप हुए जब मोदी जी की आरती की तस्वीरें सामने आ गई और महामानव भी वैसे ही करते दिखे जैसे जैसे राहुल जी कर रहे थे। राहुल गांधी जी पाकिस्तान जिंदाबाद कहने वाली लड़की से मिले। जी नहीं, पाकिस्तान जिंदाबाद कहने वाली लड़की का नाम अमूल्या लियोना था। राहुल गांधी जी मीवा अंद्रोलिया से मिले, जो केरल में स्टूडेंट यूनियन लीडर है। शराब पीकर भारत यात्री निकले, यह आठवां झूठ बोला गया। असलियत तो यह थी कि ये कोल्लम में चाय पीकर निकलते हुए लोगों का वीडियो और तस्वीरें थी। हमने जीपीएस के माध्यम से दुकान का नाम भी शेयर कर दिया। जितेंद्र सिंह जी राहुल गांधी जी के जूते के फीते बांध रहे थे। जी नहीं, वो अपने खुद के जूते के फीते बांध रहे थे, उन्होंने भी स्पष्टीकरण दिया है और ट्विटर ने भी इस खबर को झूठा साबित कर दिया है। भाजपा के अलावा इन झूठी खबरों को बढ़ाने का काम मीडिया के तमाम चरण चुंबक करते हैं, लेकिन असलियत यह है कि एक आदमी तपस्या पर निकला हुआ है।